हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे। घर और किचन के काम तो हम लोग डेली ही करते हैं। टिप्स एंड ट्रिक से काम करेंगे तो काफ़ी हद तक काम आसान होगा, साथ में समय भी बचेगी। तो चलिए दोस्तों, ना देरी करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। आज का वीडियो जरा सा भी हेल्पफुल लगेगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और नहीं हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा। तो आज का मेरा फर्स्ट आइडिया है वो है चावल को लेकर। देखिए, खाने वाले चावल को दोस्तों इस तरीके से हम लोग डब्बा में भर के रखते हैं तो क्या होता है ना कि कीड़े लग जाते हैं। ऐसा नहीं है कि चावल है तो कीड़ा लग ही जाता है। तो कीड़े ना लगे इसके लिए क्या करना चाहिए, और कीड़े हमारे चावल में लगे हैं तो सारे भाग जाएं, निकल जाएं। तो यहाँ पे दोस्तों आज आइडिया बता रहे हैं। देखिए, बहुत सारे ऐसे टिप्स हम चावल को संभाल के रखने वाले, कीड़े ना लगने वाले टिप्स बनाए हैं, लेकिन आज कुछ अलग है। देखिए, यहाँ पे ले लेना है एक बर्तन में विनेगर ढार लेना है गिलास में और इसको चावल में गाड़ के रख देना है और ढक्कन लगा के रख देना है। तो क्या होगा कि सारे कीड़े निकल के भाग जाएंगे और फिर से कीड़ा नहीं लगेगा। ये आजमाया हुआ टिप्स है दोस्तों, एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। आइडिया यूज़फुल लगा हो तो लाइक कीजिएगा। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट टिप्स। नेक्स्ट आइडिया है दोस्तों जूते को पॉलिश करने को लेकर। देखिए, जैसा कि हमारे घर में अगर जूते पॉलिश करने वाला ख़त्म हो गया है तो देखिए किस तरीके से बच्चे ना जूते का हालत कर देते हैं। तो आज आसान सा टिप्स बताने वाले हैं, घरेलू आइडिया दोस्तों, जो हम अपने जूते को एकदम चमका सकते हैं, पॉलिश मार सकते हैं। तो यहाँ पे ले लेना है उजाला और 2-4 बूंद हमें उजाला ले लेना है और उसके बाद थोड़ा सा हमें चाहिए 2-4 बूंद ही नारियल तेल। तो उजाला में हम नारियल तेल 2-4 बूंद मिला लेंगे। ये देखिए हम मिला लिए हैं। और मिलाने के बाद एक कपड़ा ले लीजिए या कॉटन जो रुई होता है वो ले लीजिए और इस तरीके से अच्छे से इसको मिला लेना है। और मिला के देखिए जूते को पॉलिश करके देखिएगा, एकदम से जूता जो है ना एकदम लगेगा कि एकदम ब्रश सॉरी जो होता है पॉलिश मारे हैं जैसा एकदम लाइटनेस बन जाएगा। ये देख सकते हैं, थोड़ा सा लगाए हैं, कितना अच्छा से एकदम शाइनिंग कर रहा है, एकदम से लग रहा है कि पॉलिश किया हुआ है। तो है ना दोस्तों कमाल का आइडिया। अगर पॉलिश हमारे घर में नहीं भी है फिर भी हम इसको जूते को पॉलिश कर सकते हैं ये टिप्स से। तो आइडिया ज़रा सा भी यूज़फुल लगा हो दोस्तों, हेल्पफुल लगा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और हाँ दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि कौन से पार्ट हमारा अच्छा लगा और अपने दोस्तों रिश्तेदारों में ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि वो सभी ये सब टिप्स का फ़ायदा ले सके। और सारे टिप्स फ्री के हैं दोस्तों, और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट टिप्स, नेक्स्ट आइडिया क्या है। नेक्स्ट आइडिया यहाँ पे दोस्तों लहसुन को लेकर। आज लहसुन से एक ऐसा आइडिया बताने वाले हैं, ऐसा टिप्स बताने वाले हैं जो दोस्तों क्या है कि आजकल गर्मी के टाइम है और गर्मी के टाइम में देखे होंगे कि काफ़ी सारे छिपकली घर में ना देखने को मिलेगा, इधर उधर दीवार पे मंडराते रहता है। और छिपकली जब मंडराते रहता है दीवार पे तो डर भी लगता है कि खाने पीने का सामान अगर हम रखे हैं तो ऐसा ना कि उसमें आके मुंह मार दे। ऐसे तो हम लोग झाँक के ही ढक्कन लगा के ही रखते हैं, फिर भी डर लगता है ढक्कन पे आके चढ़ गया तो।
तो वही आइडिया लेकर आए हैं दोस्तों। देखिए लहसुन को हमें ले लेना है, 4-5 लहसुन को हम छील लिए हैं। उसके बाद हमें चाहिए सेफ्टी पिन यहाँ पे, और सेफ्टी पिन में सभी लहसुन को हमें गाँथ लेना है एक माले की तरह, नहीं तो सुई धागा में ले लीजिए और सुई धागा में माला की तरह गूँथ लेना है यहाँ पे। तो देखिए इस तरीके से हम इसको गूँथ के तैयार कर लिए हैं सेफ्टी पिन में। और चलिए दोस्तों अब हमें कहाँ इसे रखना है। देखे होंगे कि किचन के दीवार में पे अधिकतर छिपकली देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे देखिए डबल साइड टेप थोड़ा सा चिपका दिए हैं सेफ्टी पिन में और इस तरीके से चिपका दीजिए। अब यहाँ पे एकदम से छिपकली एकदम भटकेगी भी नहीं। ये दोस्तों आजमाया हुआ टिप्स है, आइडिया यूज़फुल लगा हो तो लाइक कीजिएगा। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट टिप्स। नेक्स्ट आइडिया यहाँ पे दोस्तों प्याज को लेकर। प्याज तो हम लोग खाने पीने में यूज़ करते ही हैं दोस्तों, आज कुछ हटके टिप्स बताने वाले हैं। तो दोस्तों ये छिलका से ही सिर्फ बताने वाले हैं, प्याज की ज़रूरत नहीं है। तो इस तरीके से हमें छिलका को उतारते जाना है और छिलका को उतारने के बाद यहाँ पे 4-5 प्याज को हम अच्छे से छिलका को छील लेंगे। और छिलका को छीलने के बाद दोस्तों आप लोगों को हम बताते हैं कि ये किस चीज़ में हम यूज़ करने वाले हैं। तो ये देखिए बातों करते करते यहाँ पे हम छिलका उतार लिए हैं। और छिलका उतारने के बाद दोस्तों ये जो देख रहे हैं ऊपर वाला डंठल हम फेंक दे रहे हैं इसको निकाल के। यहाँ पे देखिए छिलका हम छील लिए हैं। तो चलिए दोस्तों अब चलते हैं, इसे अब हमें 2 पानी से वॉश कर लेना है, अच्छा से धुल लेना है। और धुलने के बाद यहाँ पे आप लोगों को हम बताते हैं। देखिए धुलने के बाद दोस्तों पैन चढ़ा दिए हैं और अब गैस को जला लिए हैं और इसमें डाल देंगे 1 गिलास पानी। तो ये दोस्तों हम बना रहे हैं एक ड्रिंक, जो चाय भी बोलिए, तो ये हम प्याज वाला चाय बना रहे हैं। तो ये दोस्तों किस लिए बना रहे हैं तो वीडियो में आगे बने रहिए। देखिए अच्छे से इसे पका लेना है, जिस तरीके से हम लोग धीरे धीरे करके चाय पकाते हैं ना, उसी तरीके से हमें पका लेना है। तो ये दोस्तों चाय हम बनाए हैं किन के लिए, देखिए जैसा कि हमारे घर में अगर कोई शुगर पेशेंट है उनके लिए, या दोस्तों जैसा कि शुगर पेशेंट वाले हों या हार्ट के मरीज हों, वो सबको ये दीजिएगा पीने के लिए, तो काफ़ी सुधार आता है। और नहीं तो देखे होंगे कि क्या होता है कि गैस के प्रॉब्लम है, वो सब में भी काफ़ी ये मददगार ये चाय है। ये एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए, एक दिन से नहीं होगा, डेली ही इसे लेना पड़ेगा। आइडिया।
तो दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा, जरा सा भी यूजफुल लगा हो तो लाइक कीजिएगा, लाइक करने के साथ शेयर कीजिएगा और न्यू है तो सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिएगा दोस्तों। तो दोस्तों इसी तरीके से मैं न्यू न्यू टिप्स वाला वीडियो लाती रहूंगी। तब तक के लिए बाय बाय।